Hey guys welcome back to my channel. मैं हूं नवल, आप देख रहे हैं navrit gaming live. ये है ranch simulator का एपिसोड 17। तो आज के एपिसोड में मैं अपने घोड़ों के लिए एक बनाने वाला हूं उनका स्टेबल, जहां पर वो लोग रहेंगे। वैसे यहाँ पर भी अच्छे तरीके से रह रहे हैं, बट एक स्टेबल होगा तो वहाँ पर प्रॉपर तरीके से रहेंगे। अभी कोई ऐसी जगह नहीं है और ये लोग ना इससे बाहर निकल भी सकते हैं। वैसे निकला निकले तो नहीं है, बट निकल सकते हैं अगर चाहें तो। मैं सबसे पहले अपने आपको अपना घोड़ा दिखाता हूँ। लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा होगा कि मैं और मेरा घोड़ा हम लोग एक जंगल में जाके फंस गए थे और गेम की जो लिमिट थी वही क्रॉस कर ली थी, तो बड़ा प्रॉब्लम हुआ था। उसके बाद से मतलब गेम सेव था तो वापस सब कुछ हो गया था। तो वो दोनों घोड़े मैंने बेच दिए, क्योंकि अब जाके मेरे को थोड़ा बहुत क्या अच्छे से समझ में आ चुका है। पहले मेरे को ज़्यादा कुछ पता नहीं चल पा रहा था। मैं हमेशा कह रहा था ना कि भाई मैं घोड़ा कुछ और खरीद रहा हूँ और बाद में आके कुछ और चीज़ें हो रही है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये वाला घोड़ा। चलो पहले सबसे पहले ये वाला दिखाता हूँ। थोड़ा सा लैग हो रहा है, ये शायद अभी अनस्टेबल वर्जन है, तो शायद मुझे लग रहा है कि उसकी वजह से, क्योंकि ये टेस्टिंग में चल रहा है तो थोड़ा बहुत चीज़ें होंगी, तो घोड़े की वजह से ही हो रहा है। और यहीं पास पास में हो रहा है ज़्यादा, तो इसी के आसपास में हो रहा है। तो शायद जब ऑफिशियल इसका रिलीज़ आ जाएगा तब शायद मुझे लगता है कि सब फिक्स हो जाएगा। और अभी वैसे कहा तो ये गया है कि भाई अब अगर अपडेट होगा भी तो कोई ऐसा जो प्रीवियस है, मतलब जो हमारा जो भी गेम प्ले अभी तक का है वो रीसेट नहीं होगा, तो शायद सब कुछ सही होगा। तो सबसे पहले इसका दिखाता हूँ। ये देखो, ये जब हम बाई करते हैं ना, इसका सब कुछ फुल है। ये घोड़ा बहुत महंगा मैंने खरीदा है, इसका स्टेमिना फुल है, इसकी स्पीड फुल है, इसकी हैंडलिंग हैंडलिंग एकदम फुल है, हेल्थ दो तीन जो बार हैं वो कम है। तो अब जाके मुझे इसको ट्रेनिंग दे दे के जो राइट साइड में जो बार सा आ रहा है एक राउंड सा, वो फुल हो जाएगा। तो इसकी जो जितनी मतलब जितना मैक्सिमम हो सकता है वो हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये वाला घोड़ा खरीदा, उसको बेच दिया था, वो मैंने ऐसे ही खरीदे थे, वो उतना था नहीं उनका। और दूसरा घोड़ा ये है जो आप लोग देख सकते हैं, जिसको मैंने पूरा प्रॉपर ट्रेनिंग देके उसकी हेल्थ आप लोग देखो, स्टेमिना देखो फुल है, स्पीड थोड़ी सी कम है, हैंडलिंग में थोड़ा कम है, उसके अलावा हेल्थ फुल है। तो अब जाके मतलब देखा जाए तो ये वाला घोड़ा वाइट वाला उस इससे बेस्ट बेटर है, बट अभी ये वाला घोड़ा हम लोग देखते हैं, इसकी स्पीड वगैरह देखो एकदम ज़बरदस्त है, मतलब ये तो बहुत सही चलता है, स्पीड वगैरह सब कुछ सही है। तो यार ये घोड़ा ना एक बहुत बेहतरीन घोड़ा बन चुका है, जितनी ज़्यादा फास्ट स्पीड इसकी हो सकती है। देखो बाहर भी निकल गया, पता भी नहीं चला। तो लैग पता नहीं क्यों हो रहा है, मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा। तो थोड़ा मुझे लगता है कि शायद हमको ध्यान देना पड़ेगा मेरे को इसको कि भाई क्यों लैग हो रहा है, क्या चक्कर है, क्योंकि मुझे वही रीज़न लग रहा है कि भाई अनस्टेबल वर्जन है, तो उसकी वजह से थोड़ा बहुत चीज़ें चल रही है अभी। तो शायद जब भी हो जाएगा इसका फिक्स तो उसके बाद से ये प्रॉब्लम ना आए। आज ही मुझे ऐसा लग रहा है ज़्यादा। तो एक बार इनको रख लेते हैं अंदर, इसको अंदर ही रख लेता हूँ मैं। इसकी स्पीड मैं दिखाता हूँ, आप एक स्पीड दिखाता हूँ। और एक चीज़ ये भी हुई है कि भाई बहुत लंबे टाइम तक मैं इसको अगर दौड़ा रहा हूँ तो इसकी स्टेमिना ख़त्म, स्टेमिना बढ़ चुका है, तो ये थक नहीं रहा है, तो टाइम वो चीज़ सही लग रही है मेरे को इसकी। तो मैं अभी आपको एक चिकन एग की बास्केट दिखाता हूँ, उसका क्या हाल हो रखा है। बहुत ही ज़्यादा एग हो गए थे, उसकी वजह से भी थोड़ा बहुत गेम लैग हो रहा था। तो अभी ना मुझे बहुत ज़्यादा लैग लग रहा है, तो इसको छोड़ते इग्नोर करते हैं आज के लिए, शायद धीरे धीरे करके ठीक हो जाए।
मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने कितने सारे एग कलेक्ट किए हुए हैं अपने जितने भी सारे चिकन कूप थे उससे, और उसके अलावा पहले भी मैं बहुत सारे बेच के आ चुका हूँ। तो अगर मैं एक साथ कलेक्ट करता तो कुछ ज़्यादा ही अलग ही कुछ हो जाता। तो मैं अभी एक, एक बास्केट में तो कम है, एक तो एक के तो मुझे लग रहा है अंडे सारे फर्टिलाइज थे वो निकल के भाग भी गए हैं। तो इसको लगाते हैं सबसे पहले यहाँ पे, और मैं आपको अपना पैसा भी दिखाता हूँ कि भाई कितना सारा पैसा हमारे पास हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा, मतलब हद से ज़्यादा हो चुका है। ये पहली बार मेरे साथ इतना सारा हुआ है, क्योंकि इतने सारे पिग्स थे और उनको मार मार के यहाँ पर कुछ चल रहेगा नहीं, तो ठीक है, खैर उतना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अभी बहुत पैसा है। तो सबसे पहले इसको बेचते हैं, एग एकदम लास्ट में बेचेंगे। चिकन भी है इसमें कुछ, और अच्छा इसमें एग नहीं है ना, तो एग इसको छोड़ देते हैं। फोर्टी नाइन थाउजेंड डॉलर है हमारे पास अभी, बहुत ज़्यादा पैसा है। उसके बाद से अब इसको निकालते हैं, गाड़ी को थोड़ा सा अंदर लेके जाते हैं। अभी शायद थोड़े से और 55 तक मुझे लगता है हो जाने चाहिए। अब जाके मुझे देखना है कि भाई मेरे पास एग कितने हैं, क्योंकि एग की जो बास्केट है ना, एक बार आपको दिखाता हूँ, बहुत ज़्यादा उसमें भर चुका है, बहुत ज़्यादा, मतलब एग, हाँ तो 813 सिर्फ 5000 के मेरे पास एग है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये पूरा अलग ही बिल्कुल हो रखा है यहाँ पे। ये वाली बास्केट देखो आप, ये देखो ये क्या हाल हो रखा है इसका, ये देखो। अभी इसमें और आ सकते थे, तो मैंने एग थे अभी भी, मैंने भरे नहीं क्योंकि मुझे लगा कि शायद कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए, तो मैंने इतने ही भरे। तो अभी हमारे पास कितने पैसे हो गए एक बार देखते हैं इसको बेच के। फिफ्टी नाइन थाउजेंड डॉलर हो गए हैं, बहुत ज़्यादा है यार, 1 लाख पहुंचने वाले हैं बहुत जल्द। पहुंच भी जाएंगे यार, क्योंकि इतना सारा अगर हम लोग एक बार में बेच पा रहे हैं चीज़ें दस दस हज़ार का सीधे, तो बहुत ज़्यादा दूर नहीं है कि एक लाख डॉलर भी हो जाएंगे, और बिना किसी ज़्यादा मेहनत के, क्योंकि मैं मेहनत कर नहीं रहा हूँ। मेहनत तब लग रही थी जब स्टार्टिंग में मीट बॉल वगैरह बना रहा था, चीज़ वगैरह बना था। अभी तो चीज़ मैं बेच ही नहीं रहा हूँ, चीज़ तो छोड़ ही दो, इग्नोर ही करो उसको। सिर्फ और सिर्फ जो पिग्स हैं, दो तीन पिग, दो तीन पिग बाई करके लाया था और उससे इतना कुछ हो गया। तो अभी मतलब कितना सही है, कितना ज़्यादा ईजी हो गया ये सब पैसे कमाना यहाँ पे। अभी पिग मैंने मार दिए, बहुत कम है मेरे पास अभी भी, बहुत सारा जो उनका पोर्क है वो उठाना बाकी है, मतलब मेरे कूलर में जगह नहीं थी, कूलर भर चुके थे इस वजह से। तो मैं एक बार ना सारा क्लियर कर लेता हूँ, ताकि वो सारा यहाँ पे हर जगह पड़ा हुआ है, हर जगह पड़ा हुआ है, तो एक बार मैं सारा क्लियर कर लेता हूँ। मेनली जो अंदर का है ना, यहाँ पे इसके अंदर का, वो मैं सारा हटा लेता हूँ। उसके बाद से हम लोग अपना बांध बनाना स्टार्ट करते हैं, हॉर्स का स्टेबल। तो यहाँ पे जितने भी मेरे पिग्स थे मैंने सारे सबको मार दिया, मतलब मैंने मारा नहीं, वो भूख की वजह से मर गए, क्योंकि मुझे ख़त्म करने थे, बहुत ज़्यादा हो चुके थे और उसकी वजह से इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, मतलब मेरे पिग्स हर जगह भाग रहे थे और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ी कर रहे थे। तो अभी जाके ना सारे मर चुके हैं, ठीक है, खाना वाना इनका है नहीं, अब जाके फिल कर दूंगा, अब कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये गिने चुने कुछ बचे हुए हैं, तो इन ये जब तक ग्रो होंगे तो तब तक मेरे पास बहुत पैसा है। देख ही सकते हैं अभी ये एक बार और सारे कूलर भर के जाएंगे, एक बार में तो मैं जा ही रहा हूँ, अभी लास्ट एक बार जा रहा हूँ, और एक और बार सारे मुझे लगता है कि चले जाएंगे। तो दो राउंड मतलब बीस हज़ार डॉलर के अराउंड, और बीस नहीं ज़्यादा ही होंगे, कुछ तो इधर उधर भागे पड़े हैं तो वो भी है, बाकी ये पूरे भरे हुए हैं, इनको गाड़ी में लोड करते हैं। तो यहाँ पे इनका खाना भी ख़त्म हो चुका है, एक बार इसको भी भर देते हैं, और एक और यहाँ पे पिग है तो इसको भी स्किन कर देते हैं, बाद में लेके जाऊँगा। यहाँ पे बहुत सारे पिग्स फैले पड़े मतलब हर जगह ही।
एग मैंने कलेक्ट कर लिया बहुत सारे, और जितने गिने चुने बचे हुए हैं उनको भी कलेक्ट कर लेते हैं। अभी तो मतलब कुछ भी नहीं यार, ये तो अब मेरे को बहुत कम से लग रहे हैं, मतलब है ही कम, ये तो बहुत कम है। इसके पहले जब मैं आया था सबसे ज़्यादा जो पीछे वाला सबसे पुराना मेरा चिकन कूप था ना, वो पूरा भरा हुआ था और मेरे उंगलियों में दर्द हो गया था एग को कलेक्ट करते करते, तो इतना ज़्यादा हो चुका था। अभी जितनी मैंने आपको बास्केट दिखाई थी ना एग की, उससे ज़्यादा एक बार उसी से हुआ था, उससे ज़्यादा एक, एक, एक चिकन कूप से निकल चुके थे। तो समझ सकते हैं कि कितना सारा हो रहा है। अगर हम लोग सिर्फ एग बेचे तब भी हम लोग बहुत अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, बट परेशानी है इनको कलेक्ट कर, कलेक्ट करने में। तो मॉर्निंग हो चुकी है और मैं निकल चुका हूँ। यहाँ पे धुंध जैसी पता नहीं क्या हो रखा है, बहुत ज़्यादा हेज सा दिख रहा है यहाँ पे। और कहीं कहीं पर गेम लैग का मुझे पता नहीं क्यों चक्कर लग रहा है, क्या रीज़न है मुझे। वैसे जब पहली बार जब इसका पुराना वर्जन, पुराना वाला अपडेट आया था ना, उसमें जब मैंने अनस्टेबल वर्जन में खेला था तो तब भी मुझे लग रहा था थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स लग रही थी, तो ये वही रीज़न है। बाकी गाड़ी खरीदने का तो अभी क्या ही खरीद, मतलब इनके पास है ही क्या यार, इतनी सारी चीज़ें तो है नहीं। पैसा ज़्यादा हो गया और सामान कम हो गया इनके पास। <laughs> गाड़ियाँ कुछ अपडेट अगर ज़बरदस्त वाली आती तो खरीद सकता था, बट अभी नहीं है। एक बार अब देखते हैं, मैं देखता हूँ कि हमारे पास कितने पैसे थे। अभी तो ये तब देखो, अभी एग की डिमांड है ना, तो अभी एग अच्छा खासा रेट में बिकेगा। ये तब है इतना पैसा जब इनके पास जो चीज़ की डिमांड है वो मेरे पास है ही नहीं, उसके बाद भी, और रॉ बेच रहा हूँ। तो सबसे पहले इसको बेचते हैं एग। एक बार देखता हूँ कि एग का क्या मेरे को प्राइस मिल रहा है। शायद एग अभी ट्रैक हो नहीं पाया, तो ठीक है, सिक्सटी सेवन थाउजेंड तो हो चुके हैं। अब जाके इसको लेके चलते हैं थोड़ा सा आगे। एग अभी ऐसी है ना, हाँ एग अभी ऐसी है थोड़ा, चलो इतना काफ़ी होगा, ठीक है। अब एग बेचने वाली बारी आती है एग बेचने की, और इतना सारा ये भी सब कुछ है। तो उन्नीस सौ डॉलर के सिर्फ एग बेचे, दो सौ बारह ही है, जबकि कम है। इससे पहले एक बार मैं पाँच सौ छः सौ के अराउंड एग लेके आया था, और पिछले वाले में भी ज़्यादा थे, तो बहुत ज़्यादा हम लोगों ने सामान बेच लिया। अब तो खाली हो चुका है ना सारा, ठीक है। तो पैसे मैंने देखे नहीं, सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर हो चुके हैं, और मतलब सेवेंटी लगा लो ऑलमोस्ट। कहाँ गाड़ी ठोक रहा हूँ मैं, तो सेवेंटी थाउजेंड डॉलर अभी तो यार मतलब अब मैं कुछ टाइम तक अगर सिर्फ चीज़ें बनाते रहा, बिल्ड करते रहा, और ना चिकन पालता हूँ ना काउ और ना ही कोई पिग वगैरह, तब भी मेरे पास अच्छा खासा पैसा हो है, बहुत सारा है। तो अब जाके निकालते हैं अपना फाउंडेशन और ब्लूप्रिंट बना के रेडी करते हैं। मैं थोड़ा इधर उधर की साइड को बना रहा हूँ ताकि ढके भी ना। और मुझे लगता है कि एक सेकेंड, थोड़े से इधर के पेड़ मेरे को कट कर देने चाहिए, ये वाले, इनको कट कर लेते हैं एक बार। तो एरिया हो चुका है क्लीन, और अब जाके बनाते हैं अपना फाउंडेशन इसका, जो मैं बना रहा हूँ इधर कहीं पे, इधर इधर को बनाए या फिर उधर उधर को बनाते हैं, <laughs> उधर उधर को बनाते हैं, यहाँ यहाँ को बनाते हैं, ठीक है। ये एरिया काफ़ी है, इधर इधर दूर दूर हो जाएगा तो सही रहेगा। और इसके बाद थोड़ा मैं इसको नीचे ही बना रहा हूँ, हाँ नीचे सही रहेगा ना, ज़्यादा ऊपर बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे बनेगा हमारा एक दो तीन चार, इतना मैं बना रहा हूँ, एक दो तीन चार, इतना बनेगा, बहुत बड़ा बन जाएगा ये। मैं जैसा स्ट्रक्चर सोचा मैं एक बार उसका ब्लूप्रिंट रेडी करता हूँ और पॉसिबल हो पाया तो उसी को बनाऊंगा। ओके, तो अब जाके लगानी है रूफ और वो है ये, तो ये रूफ लगा लेते हैं, ये लगेगी हमारी ऐसे। तो अभी ऐसा कुछ बना रहा हूँ मैं, बहुत सिंपल सा बनने वाला है, मतलब ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड बना भी नहीं सकते, ट्राई भी करूँगा तब भी प्रॉब्लम आ जाएगी, तो इसलिए मैं सिंपल सा बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैं ना मशीन चलाता हूँ, ठीक है, मुझे पता है कि मेरे जो प्लैंक्स हैं वो कम पड़ने वाले हैं, तो मशीन है हमारे पास, मशीन रखते हैं यहाँ पे एक, और दूसरी वाली को भी यहाँ पर रखते हैं, ठीक है। तो अब जाके दोनों को स्टार्ट कर देते हैं। अब एक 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 करके दोनों में रख देते हैं तो जल्दी जल्दी हो जाएगा, जब तक मैं लेके आऊँगा एक बन जाएगा, तो दो में काम आसान हो जाएगा, इसलिए मैंने मशीन बाई करी है। तो सबसे पहले तो फ्लोर मेरे को बनाना है, तो फ्लोर हम लोग बनाना स्टार्ट कर देते हैं। और उसके बाद अच्छा ठीक है, मुझे लग रहा था कि शायद जो ग्रास है वो ऊपर ना दिख जाए, तो वो नहीं दिख रही है, अच्छी बात है। तो पहला फ्लोर बन के रेडी है। अब जाके मैं लगा रहा हूँ वॉल पर फटाफट से। मुझे एक राउंड जाना पड़ेगा और बहुत सारा वुड लेके आना पड़ेगा, प्लैंक्स, क्योंकि प्लैंक्स कम है और अभी जितना है काम चला रहा हूँ उसके। तो सबसे पहले वॉल बना रहा हूँ मैं, ठीक है। वॉल ये एटलीस्ट ये मेरा फाइनल है कि ऐसा बनेगा ये वाला। उसके बाद से जो हमारा जो मेन उनके लिए बनेगा, ये तो एक एरिया सा बना रहा हूँ मैं, तो ये वो बन रहा है अभी। तो ये भी कंप्लीट हो चुका है ये वाला। उसके बाद से अब जाके मुझे देखना है कि भाई मेरे को स्ट्रक्चर में और क्या चीज़ें चाहिए। तो सबसे पहले वही फ्लोर हम लोग बनाएंगे। तो फ्लोर हमारे पास है ये फाउंडेशन यहाँ पर रखना ही ये वाला पार्ट, एक एक मैं इसको चौड़ा कर रहा हूँ और वहाँ पर आएगा जो मेरे हमारा हॉर्स का स्टेबल होगा। ये बस एरिया मैंने ऐसा बना रहा था, बीच में मेरे को एक डोर बनाना है, बस यही प्रॉब्लम है कि भाई डोर हमारा सिंपल सा बनता है इसमें और कोई डोर अलग टाइप का बन नहीं पाता, तो वो एक प्रॉब्लम वाली बात है। लेकिन मैनेज करना पड़ेगा कैसे भी करके, उसी से काम चलाना पड़ेगा जो जो चीज़ें हैं। तो अभी इतना कुछ हो चुका है। उसके बाद से मुझे लगता है कि इतना अगर आगे बना भी दूँ तो चलेगा, इतना एक्स्ट्रा है ना, इसको बना देते हैं अभी। तो मैंने बहुत सारा वुड बाई कर लिया और यहाँ पहुँचते हुए सिर्फ कुछ सेकंड बचे हुए थे और रात होने वाली थी, उससे पहले मैं पहुँच गया और मैंने चीज़ें बाई करके बाई कर ली फटाफट और यहीं से मैट्रेस खरीद के रात इधर ही गुजार ली। तो अब जाके मुझे ये पूरा भरना है इसमें, इसको लेके चलते हैं आगे। मैं आगे नहीं लगाई क्योंकि आगे ना पूरा गाड़ी के ऊपर चले जाता है तो उल्टा सीधा काम हो जाता है। अब जाके इसको प्रॉपर तरीके से लगाते हैं और टाइम लगेगा थोड़ा सा, एक बार लगेगा बट ये है। तो लास्ट है हमारा डेढ़ सौ स्टैक वुड का, प्लैंक्स का। और मुझे बस ये डाउट हो रहा है ना कि मैं गाड़ी चलाऊंगा ऊपर की लेयर वैसे की वैसी हवा में रह जाएगी। कई बार ऐसा होता है, इसकी एक हाइट लिमिट होती है। अपना पोर्टेबल बैग कहीं पर रख सकता हूँ क्या? अभी जगह रख दिया, चलो ठीक है, बस चीज़ें चली जाए, मूव कर लें, ऐसे एक जगह फ्रीज ना हो जाए। तो बड़ा बड़े लैग होते हैं, मतलब गेम में बड़े बग्स वगैरह हैं, अभी तो चल रहा है, सही है, सब कुछ चल रहा है। देखो लैग होने लग गया ना, जैसी थोड़ी बहुत चीज़ें लिमिट क्रॉस करती है ना वो हो जाता है फिर गेम लैग, और मेरे तो हर चीज़ में ही लिमिट क्रॉस हो जा रही। तो हमारा हॉर्स का स्टेबल एकदम रेडी है, बस यहाँ से थोड़ी बहुत चीज़ें कंप्लीट करनी है। जैसे मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर कुछ कर सकते हैं बट ऐसा कुछ समझ नहीं आ रहा है। और मैं आपको एक बार बाहर से दिखाता हूँ। अभी एक बार मैं बस यहाँ पर ट्रायंगल वाली कोई वॉल लगाने की कोशिश कर रहा था बट शायद लग नहीं पाएगी, ऐसा कुछ मुझे लग रहा है। ये तो बंद नहीं करना मुझे। यहाँ पे मैं कुछ सोच रहा था कि कुछ कर दूं बट ऐसा हो नहीं पा रहा। तो ठीक है, ये ऐसे ही ठीक है, हमारा ओपन टाइप का कुछ अलग सा, एटलीस्ट अलग सा लगेगा, ये लगा रखा है। और यहाँ पर हमारे हॉर्सेज रहेंगे, ठीक है। तो मेरे को ये वाली वॉल, एक सेकेंड, इसको हम लोग पीछे से हाफ वॉल में मुझे नहीं लगता कि हॉर्स भागेंगे। वैसे विंडो भी लगा सकता हूँ बट मुझे नहीं, नहीं हाँ विंडो लगाता हूँ यार, या पीछे पूरा प्लेन वॉल लगाता हूँ, वो ज़्यादा सही लगेगा। विंडो ऑलरेडी मैंने बहुत सारे लगा दिए हैं। तो मैं बहुत देर से यहाँ पर लगा हुआ था। मैं ये चाह रहा था कि भाई जो हम लोग नॉर्मल फेंसेस लगाते हैं ना, वो थोड़ा सा मैं राउंड शेप में लगाऊँ, ठीक है। मुझे शेप तो ठीक लग रही है, ऐसा कुछ ज़्यादा पता नहीं चल पा रहा है ना, देखो अगर देखो तो ज़्यादा पता नहीं चल पा रहा, लेकिन बहुत बार मैंने कर लिया इसको। ये जो एक है ना ये बच जा रहा है, मतलब एक्स्ट्रा हो जा रहा है, और मैंने बहुत बार कोशिश कर ली, ये हो नहीं रहा। तो अभी इसको ऐसे ही लगाते हैं, मुझे लगता है कि ये अच्छा लगेगा इसलिए मैं इसको लगा रहा हूँ, ये वाले जो फेंसेज हैं यहाँ पे। तो बस ये है कि थोड़ा बहुत अलग-अलग चीज़ें दिख जाएगी, बस एक, अ, सिर्फ एक घर सा नहीं बनेगा, मतलब एक जगह से नहीं रहेगी ना, थोड़ा अलग-अलग चीज़ें हो जाएंगी। इस चक्कर में ये सब चीज़ें बना रहा हूँ मैं। लेकिन अभी मुझे एक गेट लगाना पड़ेगा, तो गेट भी लगाते हैं इसमें फटाफट से। पहले यहाँ से सारी चीज़ें उठ नहीं रहा यहाँ से, ओके ठीक है। तो एक मेरे को गेट भी लगाना पड़ेगा, बस मैं इसलिए लगा रहा था कि अच्छा दिखे, तो नहीं होगा तो हटा देंगे, क्या चक्कर है। बहुत सारा वुड है अपने पास, तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। रात भी होने को है तो एक बार सोना भी पड़ेगा, और उसके बाद ठीक हो गया। इसके बाद हमको बस मुझे पेंट करना है, बाकी सारा काम हो गया। देखो यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई ना, ये वाला चक्कर, तो अब अच्छा नहीं लग रहा है दिखने में, बट क्या कर सकते हैं इसको। ट्राई कर लिया मैंने बहुत बार, लेकिन हो नहीं पा रहा है। एक ऐसा होता है ना कि मैग्नेट की तरह चिपक जाता है, एकदम प्रॉपर तरीके से सेंटर हो नहीं पा रहा है। बहुत कोशिश कर ली बट ये ऐसा ही रहेगा, तो ठीक है, इसको ऐसे ही रहने देते हैं। और शायद मुझे बीच वाला एक तोड़ लेना चाहिए, जैसे ये वाला है, इसको तोड़ के हम लोग लगा लेते हैं यहाँ पे एक फेंस का गेट, ठीक है। तो आ गया होगा शायद, अरे नहीं थोड़ा सा कम पड़ रहा है। बाकी सारा बहुत परफेक्ट तरीके से लगे हुए हैं जितने भी फेंसेज हैं। तो उसके अलावा बस इसी में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही थी। ये हो गया हमारा गेट, ठीक है। अब जाके यहाँ से हम लोग गेट खोलेंगे और आराम से यहाँ अंदर जाके वो लोग बाहर भी आ सकते हैं, अगर मैं चाहूँ उनको, अगर बीच वाले एरिया में घूमना है तो आराम से बाहर आ सकते हैं। फिलहाल मेरा गद्दा कहाँ कोई है, उधर गद्दा है मेरा। अब जाके मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट हमारा ये जो मेन स्ट्रक्चर है उसका काम कंप्लीट हो चुका है, ये कंप्लीट हो गया है। इसमें अभी चाहिए थोड़े से वुड प्लैंक, ठीक है। उसके बाद से हम रखेंगे पीछे जो खाने वाने का सिस्टम बनेगा इनका, वो बनेगा। इनका एक डेडिकेटेड बनाऊंगा ताकि भले ही दो ज़्यादा में क्या हो रहा है ना कि जो अभी जैसे मेरे पास है चिकन कूप है बहुत सारे, वो भी कवर हो रहे हैं उसी से, उसी से काओ का बान भी कवर हो रहा है, उसी से हॉर्सेस वाला भी हो रहा है। तो और अगर मर जाए तो चल जाएगा, हॉर्सेस मैं नहीं चाहता कि मरे, बहुत महंगे लिए हैं, इसलिए इनका एक पूरा डेडिकेटेड बनेगा जो बहुत लंबे टाइम तक अगर मैं कुछ काम भी कर रहा हूँ अगर उसको मैं नहीं भरता हूँ तो तब भी वो चलेगा, ठीक है। इसके बाद अब सीधे वही वाला काम करते हैं हम लोग। ये पूरा हो चुका है और लाइट वाइट लगाएंगे बाद में। सबसे पहले चलो सबसे पहले पीछे चलते हैं और वो काम निपटाते हैं। उसके लिए मुझे लेके आना पड़ेगा यार कंक्रीट वगैरह। तो यहाँ मैं इनका बनाने वाला हूँ खाने का सिस्टम। सबसे पहले बनेगा हमारा ये वाला पार्ट जो मैं रख रहा हूँ इधर पे, और ये अच्छा खासा एरिया कवर कर लेगा। अगर हम बाद में इसको एक्सटेंड भी करते हैं तो तब भी रहेगा। तो इसको मैं रख रहा हूँ इधर पे, थोड़ा दूर रख लेता हूँ इधर इधर पे, ठीक है। आ, किस साइड से होता है, इस साइड को रख लेते हैं, इस साइड को कर लेते हैं इसका मुंह, ठीक है। उसके बाद हमको रखना है पानी वाला, तो पानी वाला आ जाएगा यहाँ पे। थोड़ा मैं इसको दूर रख रहा हूँ पानी वाले को, इधर इधर, ठीक है। तो ये दोनों आ चुके हैं। अब आयरन लगने वाला है इसमें, मेटल लगने वाला है बहुत ज़्यादा। इसमें लगेगा 125, इतना ही उसमें भी लगेगा। मुझे लगता है कि जितना मेरे पास मेटल है हो तो जाना चाहिए। कंक्रीट तो शायद हो जाएगा, कंक्रीट 50 ही चाहिए, सिर्फ इसमें चाहिए कंक्रीट, तो एक कट्टा लाके हो जाएगा। मेटल इसमें तो हो चुका है और इसमें सिर्फ इतना मेटल चाहिए, ठीक है। मेटल काफ़ी सारा था मेरे पास, मैं अभी ट्यूबलाइट वगैरह भी बना सकता हूँ इससे। 125, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए था तो 150 हो चुका है। पानी का हमारा हो चुका है, खाने का हो चुका है। अब जाके मुझे लेके आना है कंक्रीट। तो अब मुझे लगता है कि हमारा पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद ना सीधे हॉर्सेस को लेके मैं अंदर रख दूंगा, क्योंकि वो वहाँ पे ना मेरे को हटाना है, उसकी वजह से लैग बहुत कर रहा है। तो सबसे पहले इनको फिल भी कर देते हैं और जो फूड दो उनको भर भी देते हैं। तो पानी भर चुका होगा, पानी भी एक बार भर देता हूँ मैं। इसके ऊपर हम लोग चढ़ नहीं सकते वैसे ना, मैंने कभी ट्राई नहीं किया, नहीं चढ़ नहीं सकते, ठीक है। तो ये हो चुका है। अब जाके मुझे लास्ट पेंट वाला काम बच रहा है, तो उसके लिए मैं यही गाड़ी लेके जाऊँ क्या, यही गाड़ी लेके चलता हूँ, हो जाएगा काम। इतना सारा पेंट हो जाएगा आराम से। मेटल रखता हूँ उधर, इधर पे मेटल इधर ही रख लेता हूँ। अभी मेटल से मुझे काम करना है, सबसे पहले मुझे लाइट वगैरह लगानी है। या एक काम करते हैं, मेटल लाइट लगा लेते हैं पहले, अंदर वाला काम निपट जाएगा ना, वो आके परेशान करेंगे मुझे ल-, ऐसा लग रहा है। अब जाके ये तो खैर देखो सब जगह भरे पड़े हैं उनकी। देखो ये वाला पार्ट मुझे हटाना है क्योंकि मुझे ऐस-, ऐसा लग रहा है इसकी वजह से लैग कर रहा है, इसको मेरे को कहीं और जाके बनाना पड़ेगा। आ जा भाई, तो आजा सबसे पहले, चलो इसको लेके चलते हैं, क्योंकि उसके बाद वो जो दूसरा वाला है वो भाग रहा है वहाँ से। फटाफट से इसको लेके चलते हैं बांध में। कहाँ गया ये हमारा सबसे फास्ट घोड़ा है, जो इसमें प-, उसमें उतना पता नहीं चल पा रहा है क्योंकि मैं बहुत देर से इसको चला रहा था ना। अभी ना कुछ ज़्यादा ही गेम लैग होने लग गया, पता नहीं किस वजह से, बट मुझे लग रहा है कि शायद हॉर्स का ही कुछ चक्कर है, मुझे ऐसा लग रहा है। अ, इनको एक, एक बार लेके चलते हैं। एक सेकंड, मैंने ना कुछ सेटिंग ऑन करी थी, शायद उसकी वजह से मुझे लग रहा है कि हो सकता है। उसको हटा देता है यहाँ से, अ, ये वाली, तो हो सकता है इसकी वजह से, बट मुझे कंफर्म नहीं किस वजह से, अभी पता चल जाएगा। इसको लेके चलते हैं सबसे पहले इधर। मैंने डोर तो लगाया नहीं, वैसे डोर लगा देने चाहिए थे मुझे। एक काम करता हूँ, बिल्ड बिल्ड डोर कहाँ है, डोर फटाफट से एक लगा देता हूँ। एटलीस्ट जब मैं चाहूँ तब ये लोग अंदर तो रहें कम से कम। फटाफट से यहाँ से ना <laughs> बिल्ड कर लेते हैं डोर। पहला घोड़ा हमारा आ चुका है अंदर, दूसरे को भी लेके आते हैं। दूसरा तो मुझे लग रहा है उधर भाग गया था, हाँ वो भाग ही गया, मुझे लग रहा है बहुत दूर चले गया होगा। उसको लेके आना पड़ेगा क्योंकि उस टाइम पर ना बहुत ज़्यादा लैग हो रहा था और उसके चक्कर में वो निकल गया। तो अब जाके देखना पड़ेगा कि किधर है। यहाँ को जाते हुए देखा मैंने उसको, ये देखो। चल तो अब बैठ के इसको लेके चलते हैं। इसकी अभी ट्रेनिंग होनी बाकी है। वैसे स्पीड इसकी बहुत उससे ज़्यादा तेज़ होने वाली है जब ये हो जाएगा ना प्रॉपर तरीके से। तो घोड़ा झांक रहा है वहाँ से अंदर से, इधर से बाहर से आराम से मैं उसको मिल सकता हूँ। खाना वाना खा लेगा, देखो कितना सही लग रहा है यहाँ पे। तो दोनों में गेट लगा दिया मैंने। अब बुलाता हूँ इसको वापस। ये भागने में ये इसका मन है नहीं इधर, इसको जगह पसंद नहीं आई मुझे ऐसा लग रहा है। उसके बाद से मुझे वो वो तोड़ना है ट्रेनिंग वाला, वो कहीं अच्छी जगह पे बनाऊंगा दूर थोड़ा सा, ताकि घर से थोड़ा दूर रहे वो। आ जाए भाई। फाइनली हमारे दोनों घोड़े अपनी जगह पे आ चुके हैं और आराम से रहना तुम लोग यहाँ पर। अभी अभी ये बंद भी रहेगा तो चलेगा, कोई इशू नहीं है। अब जाके मुझे करना है पेंट यहाँ पे, तो इसको कर देते हैं लॉक। देखो एक यहाँ से देख रहा है, एक यहाँ से। वैसे इसको हटा भी दूंगा बाद में, बट थोड़ा दिखने का अच्छा दिख रहा था। पेंट लेके आता हूँ फटाफट से। अब पेंट लेके मैं आ चुका हूँ और अब मैं बहुत सारे कलर्स लेके आया हूँ। यहाँ आके कुछ और ही वो बन जाते हैं, तो देखते हैं कि कैसा होता है। तो अब फटाफट से मेरे को कलर करना है। मैंने जो हॉर्स का ट्रेनिंग वाला एरिया था वो हटा दिया। यहाँ आके कुछ गड़बड़ हो रही है, यहाँ पे आके थोड़ा बहुत थोड़ा लैग हो रहा है। और देखो हमारा कैसा चमक रहा है, बस इसी एरिया में हो रहा है। किस वजह से हो रहा है पता नहीं, मुझे तो ऐसा ही लग रहा है कि शायद वो जो अभी जो चल रहा है ये वाला वर्जन उसकी वजह से हो रहा है। तो लाइट्स इतनी ज़्यादा ऐसी कुछ रोशनी है नहीं इन लाइट्स की, बस दूर से दिखती है। और एक बार मुझे लगता है कि सो जाना चाहिए। मेरा बेड इधर इधर कहीं पर, ये तो आयरन मेटल है, इधर पर इधर सो जाते हैं। ठीक है, तो कल सुबह उठ के पेंट का काम है, बाकी सारा काम निपट चुका है, सब कुछ हो चुका है। अब उठ के देखते हैं कि हमारा ये है। सबसे पहले मेरे को करना है आ, अंदर पेंट कर लेता हूँ सबसे पहले, अंदर वाला जो पार्ट है उसमें। अरे ये पेंट हो गया गलती से, डोर ओपन करना था मुझे। ये जो फेंस का गेट है ना उसमें अलग कलर करना पड़ेगा, वरना मुझे पता नहीं चलेगा कि क्या है। तो सबसे पहले यहाँ कलर कर लेते हैं, बस कलर कम ना पड़ जाए। मैं ज़्यादा लेके आया नहीं हूँ, मैं हिसाब से लेके आया हूँ कि शायद हो जाएगा। तो मैंने जो कलर है वो ये वाला कलर किया, लाइट कलर, ताकि थोड़ा अच्छा दिखे और सही दिख रहा। मतलब ये वाला हमारा रूम पूरा हो चुका है। फ्लोर मैं ऐसे ही छोड़ रहा हूँ ताकि फ्लोर लगे, मतलब फ्लोर में पेंट करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद हम लोग करते हैं सेम, मुझे दूसरे वाले पर भी करना है कि ये बाहर निकल जा रहा है यहाँ से एकदम सही।
यहाँ मुझे ना कुछ और करना पड़ेगा, डबल प्रोटेक्शन लगानी पड़ेगी, वरना ये लोग ना बाहर निकलने बहुत जल्दी जल्दी। उसके बाद से सेम मुझे दूसरी जगह पर करना है और वहाँ पे पेंट सही हो रखा है, मतलब ये वाला पेंट, उसके बाद फ्लोर छोड़ दिया, यहाँ पर पूरा हो चुका है। अब मुझे दूसरा पेंट करना है उसके बाद, तो अभी तो ये वाला पेंट काफ़ी है। तो जो फैंस हैं इनमें मैं ये वाला कलर कर रहा हूँ। मैं चाह रहा था कि वुड का जैसा कोई कलर आए, मतलब बहुत ज़्यादा कलरफुल ना बने, तो ये सही लग रहा है मुझे। इससे क्या होगा कि भाई ये जो हमारा गेट है दूर से पता चल जाएगा, वरना अभी मुझे पता नहीं चल पा रहा था कि गेट कौन सा है हमारा। तो ये सब हो चुका है, अब जाके मुझे करना है ऊपर। तो ऊपर के लिए कलर देखते हैं कौन कौन से लेके आ रखा हूँ। गाड़ी यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ का काम हो चुका अपना पूरा कंप्लीट। मैं अभी बैठ नहीं पा रहा हूँ, कभी कभी पता नहीं क्या क्या बग्स आ जा रहे हैं। वाइट कलर में ज़्यादा लेके आ गया, मैं ग्रे सा कलर लेके आ रखा हूँ, इसको करके देखता हूँ कि कैसा लग रहा है। यहाँ तो पूरा ब्लैक सा लग रहा है, देखो अलग ही कुछ लग रहा है, बहुत ज़्यादा ब्लैक सा ब्लैक। तो सारे कलर मैंने कर लिए हैं, मतलब सारे कलर मैंने आगे तो पूरा हो चुका है और बहुत प्यारा लग रहा है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। लेकिन एक और कलर है जो मैं चाह रहा हूँ कि छत में कर लूँ उसको, जैसे डार्क वाला कलर था ना, ये मुझे लगा था कि ग्रे अच्छा लगेगा, बट ये बहुत ज़्यादा डार्क है। तो अभी मैं इसको छत में करने वाला हूँ, तो उसको लेके चलते हैं हम लोग यहाँ से। पहले इसको छत में रख दूंगा। मैंने स्टेयर टाइप की बना तो रखी है, लेकिन इससे ना थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है। मैंने थोड़ा तो कर दिया, अब मेरे को प्रॉपर तरीके से पूरा करना है। इसको रखते हैं तो यहाँ से ना आ, देखो ये एक लिमिट है, मतलब इससे ज़्यादा मैं इसके ऊपर रख नहीं सकता, तो ये प्रॉब्लम आ रही है। वैसे अगर गाड़ी लाया होता तो शायद गाड़ी से चढ़ पा चढ़ पाता, या फिर उसमें भी लिमिट हो जाती है। यहाँ से चढ़ने में प्रॉब्लम आ रहा है, ऊपर ये उछल, अरे चल गया। वरना एक और ट्रिक मैंने देखी थी कि उससे भी शायद काम कर सकती है। यहाँ पूरा कलर कर लेते हैं। और एक दूसरी ट्रिक थी वो ये कि जैसे माइनक्राफ्ट में होता है ना, हम लोग बेड रख के लगा सकते हैं, तो वो ट्रिक यहाँ पर भी काम मुझे लगता है कि कर जानी चाहिए। ये लग तो रहा है बेड यहाँ पे, सो सकते हैं ना आराम से। तो ये देखो, ये मतलब ये बहुत सही ट्रिक है। तो अगर ये काम नहीं करता तो ऐसे कर लेता। अभी इसको रखूँ कहाँ, ये रख दी मैंने इसको, ठीक है। अभी सारे में कलर करना है यहाँ वाले पार्ट में, ताकि जो आगे वाला, वैसे तो छत दिखती नहीं है बट फिर भी ना मैं ये चाह रहा था कि भाई जो आगे से थोड़ा सा यहाँ पर दिख रहा है वुड का कलर वो हट जाए। उसके बाद से यहाँ पर सारा छत बचा हुआ है, इसमें भी कर लेते हैं, ये भी कर लेते हैं। और ये तो खैर नहीं कर सकता इसको मैं, वरना आगे से भी हो जाएगा। तो ये सारा कलर कर लेता हूँ फटाफट से, उसके बाद से मैं आपको बाहर से लुक दिखाता हूँ इसका। तो मैं बाहर निकल चुका हूँ, आप लोग देख ही सकते हैं कि कितना प्यारा ये लग रहा है। और कलर्स मतलब इतने ज़बरदस्त सेलेक्ट किए ना मैंने। पहले मैंने ये डार्क वाला यहाँ बाहर के लिए किया था, मैं सोच रहा था कि डार्क मतलब जो ग्रे कलर है, ग्रे कलर है वो ब्लैक सा दिख रहा है, ग्रे कलर और उसके साथ में वाइट कलर, लेकिन वो ग्रे उतना अच्छा नहीं लग रहा है ग्रे, क्योंकि बहुत ज़्यादा डार्क हो गया। ये थोड़ा बहुत चेंजेस ऐसा हो जाता है, मतलब आप सेलेक्ट कुछ और करते हो, यहाँ के कुछ और निकलता है, लेकिन जो अंदर रूम का कलर दिख रहा है बहुत हल्का सा, मतलब लग भी नहीं रहा कि कलर किया है नहीं किया है। देखो एकदम वुड का जैसा नेचुरल, और ये वाला जो फेंसेस लगाए मैंने तो ये बहुत प्यारा सा लग रहा है, ये उतना नोटिस भी नहीं हो रहा है, तो ये चीज़ सही है। बाकी हमारे हॉर्सेस आराम से रह रहे हैं, खाना पीना सारा है, कुछ है इनका। पीछे इनका स्टोरेज जो खाने का है सामान वो रखा हुआ है यहाँ पे इतना दूर, ताकि अगर मैं कल के दिन इसको देखो अभी उन्होंने खाया नहीं है, बहुत कम खाते हैं ये लोग, तो बार बार फिल करने की जरूरत नहीं है। बाकी पीछे मैंने पूरा ये वाला डार्क कलर कर रखा है, यहाँ पर रह गया थोड़ा सा, उसको कर देंगे बाद में, अभी वो दिख नहीं रहा, तो उसमें भी मेरे को डार्क कलर ही करना है। और ये देखो आप यहाँ से हमारा, तो ये ना बहुत प्यारा लग रहा है। और लाइट देखो यहाँ आके जल जाएगी एकदम से, और दूर जा रहा हूँ तो बंद हो जा रही है। वैसे दूर से चमकना चाहिए था, तो अंधेरे में बहुत प्यारा लगता है। तो ये है, अब मैं ऐसे ब्लॉक रख के ऊपर से दिखा नहीं सकता, बट ये है हमारा आज का हॉर्स का स्टेबल, जो मुझे बहुत सही लग रहा है। अभी तक का जो मैंने कस्टम बिल्ड किया है, एक ही चीज़ किया है वैसे वो वाला, तो ये बहुत सही लग रहा है मुझे। पहले कुछ और सोचा हुआ था, मतलब कुछ और प्लान किया था। ये जो बा-, बाहर आगे से मैंने बना दिए थे, ये बाद में बन गए। मेरे को एक टाइम पर लगा था कि घर जैसा लग रहा है, लेकिन जब आगे मैंने फेंसेस वगैरह लगाए ना, इसकी वजह से बहुत प्यारा लग रहा है। तो आज का एपिसोड करते हैं यहीं पर ख़त्म। I hope कि आप सभी लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.